Railway group D exam 2022 के लिए गणित की महत्वपूर्ण प्रश्नों की प्रथम सीरीज में आप सभी का अभिनंदन है मित्रों। जी हां, सबसे अहम और सेलेक्टेड GROUP D Exam को दृष्टि करते हुए सीरीज तैयार की गई है। तो प्रश्न है आपका, सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी दो अंकों की अभाज्य संख्याओं के अंतर की गणना कीजिए। देखिए वीडियो को बीच में पॉज कीजिए और स्वयं से आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो ज्ञात होना चाहिए कि दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या आपकी सतानवे जो कि अभाज्य है और सबसे छोटी संख्या अभाज्य जो कि ग्यारह है। इन दोनों का अंतर, तो अंतर घटा देंगे तो यहाँ से आपका आंसर आएगा छियासी, ठीक है। तो इस तरह यहाँ से राइट आंसर आपका हो जाएगा 86, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न आपका, बारह दशमलव जीरो पाँच चार तीन में अंक तीन का स्थानीय मान कितना होगा? एक एक प्रश्न इंपोर्टेंट है आपके विभिन्न एग्जाम्स में कई बार आया हुआ है और भिन्न भिन्न पुस्तकों से ये प्रश्न लिए हुए हैं। तो देखिए, जब भी दशमलव के बाद इकाई दहाई की गणना की जाती है तो दहाई से प्रारंभ होता है, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, ठीक है। यानी जो दहाई के स्थान पर है वो जीरो है और सैकड़े के स्थान पर पाँच है, हजार के स्थान पर चार है और दस हजार के स्थान पर तीन है, ठीक है। तो इसका स्थानीय मान हो जाएगा तीन बट्टे दस हजार, ठीक है। तो यहां से जो आंसर है वो ऑप्शन डी में है, तो ऑप्शन डी यहां से आपका करेक्ट हो जाएगा। एक एक प्रश्न इंपोर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लाइक शेयर कर देंगे मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, किसी संख्या को दो से गुणा करके उसमें सोलह जोड़ा जाता है। कोई संख्या है उसमें दो से गुणा करके सोलह जोड़ा जाता है, प्राप्त योगफल को दो से विभाजित किया जाता है और फिर प्राप्त भागफल में मूल संख्या घटाई जाती है, तो शेषफल क्या होगा? तो मान लीजिए कोई संख्या x है, इसमें दो से मल्टीप्लाई कर दिया गया, ठीक है। कितने से मल्टीप्लाई कर दिया गया? दो, दो से। अब इसमें सोलह जोड़ दिया गया, ठीक है भाई, जिस तरह प्रश्न में कहा गया है, और दो से डिवाइड दे दिया गया, दो से डिवाइड दे दिया और माइनस कर दिया जाता है, यानी मूल संख्या घटाई जाती है, माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे, टू एक्स इधर आ जाएगा तो आपका बचेगा, कट जाएगा ये सोलह बट्टे दो बचेगा, यहाँ से दो से ये आठ बार कटेगा, तो यहाँ से इस तरह जो आपका आंसर है वो आठ आएगा, ठीक है। यानी ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा मित्रों। एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसलिए कंप्लीटली तरीके से प्रश्न को रीड करेंगे, बेहतर तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है। कभी भी गलत नहीं होगा किसी भी सब्जेक्ट का प्रश्न आपके लिए। नेक्स्ट प्रश्न आपके लिए, प्रथम सौ प्राकृतिक संख्याओं का योग होगा। प्रथम सौ प्राकृतिक संख्याओं का योग आपसे पूछा गया है और यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में बनाया, आप देख पा रहे हैं, कंप्लीटली रिपीट होता है यह प्रश्न, ठीक है। तो नेचुरल संख्याओं के योग के लिए आपको याद रखना है, ट्रिक क्या थी मैंने बताई थी, फॉर्मूला याद रख लें, एन एन प्लस वन बट्टे दो, या फिर याद रखें कि जो संख्या पूछी गई है वह है यानी कि सौ और उससे एक अधिक, ठीक है, उससे एक अधिक यानी कि एक सौ एक बट्टे दो, ठीक है। ये मैंने ट्रिक आपको बताई थी। दो से ये सौ कितनी बार कटेगा, पचास बार कट जाएगा, पचास का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आएगा पचास पचास, ठीक है। तो यहां से जो राइट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा करेक्ट, ठीक है।
अगला प्रश्न आपके लिए, किसी संख्या का चार बटे तीनवा भाग उसके दो बटे तीन वा भाग से आठ अधिक है तो वह संख्या क्या है? तो देखिए इस तरह के प्रश्नों को हमेशा आपको समझ के साथ करना होता है, एक भी जल्दबाजी में जरा सी चूक आपको गलत आंसर की ओर ले जाती है, ठीक है। तो विशेषकर ध्यान रखेंगे सॉल्व करते समय, ठीक है। तो देखिए यहां से प्रश्न में कहा गया किसी संख्या का चार बटे तीनवा भाग, ठीक है। तो मान लीजिए कोई संख्या x है, बेसिक तरीके से मैं बताता हूं, तो उसका चार बटे तीन भाग कितना हो जाएगा, चार बटे तीन एक्स हो जाएगा, और दो बट्टे तीन भाग से आठ अधिक है, यानी दो बट्टे तीन एक्स, और अधिक कितनी है भाई, आठ है, तो ये बराबर हो जाएगा। हम घटा देंगे हम इसको, ठीक है। अब यहाँ से इसको सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व करेंगे तीन का मल्टीप्लाई आठ में हो जाएगा, तो x बराबर क्या होगा, यानी दो यहाँ से बचेगा, ठीक है। तो x बराबर क्या हो जाएगा, x बराबर हो जाएगा आपका आठ इंटू तीन बटे दो, दो से ये चार बार कटेगा, चार से गुणा कर देंगे तीन में, तो कितना आ जाएगा बारह। तो इस तरह आपका आंसर यहाँ से कितना आया बारह, और बारह किस ऑप्शन में आपके, ठीक है। तो यहां से राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, जब चार की पावर तेरह को तीन से विभाजित किया जाए तो शेष कितना बचेगा? शेषफल प्रमेय से प्रश्न है आपका। तो यहां से इसकी थ्योरम आपको याद आनी चाहिए कि थ्योरम क्या होती है। थ्योरम होती है कि चार की पावर तेरह है और को तीन से विभाजित किया जाता है, तो इसको हम क्या है रिमाइंडर थ्योरम के रेंज के रूप में चेंज कर लेंगे, तो यानी तीन प्लस वन बट्टे तीन और इसकी पावर तेरह हो जाएगी। अब पावर इसकी कितनी चाहिए, कितनी भी क्यों ना हो, नियम यही कहता है एक बटे तीन, ठीक है। तो यहाँ से इसकी वैल्यू क्या बचेगी, एक बचेगी आपकी। तो यहाँ से जो राइट आंसर होगा वो आपका ए हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, निम्न में से पंद्रह वर्ग किलोमीटर के बराबर है। एक एक प्रश्न आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। पंद्रह वर्ग किलोमीटर, सबसे पहले तो याद होना चाहिए कि भाई पंद्रह वर्ग किलोमीटर इक्वल होगा, ठीक है। तो पंद्रह इंटू हजार कर देंगे, फिर फिर हजार से करेंगे किलोमीटर से, ठीक है, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितनी जीरो हुई आपकी छः, तो पंद्रह पर छः जीरो रख दो, एक दो तीन चार पाँच छः। तो यहाँ से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर छः जीरो आपके डी में दिख रही है, ठीक है, आंसर करेक्ट हो जाएगा। आशा करते हैं टुडे के प्रश्नों की सीरीज आपको पसंद आई होगी। सीरीज पसंद आई तो मोर देन लाइक और शेयर कर लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक आप सभी को नमस्कार है मित्रों, धन्यवाद।